नमस्कार, दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli में मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेचा आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। अगर आप हाल ही में सिकंदराबाद स्टेशन गए होंगे, चौके तो नहीं, ऐसा लगा तो नहीं कि आप एयरपोर्ट पहुँच गए हैं। इतना सुधार, इतना बदलाव आज हमारे रेलवे स्टेशन पे जो हम देख रहे हैं, हम हार्दिक मुबारक देना चाहते हैं south central railway को कि उन्होंने हमारी यात्रा को, हमारे इस एक्सपीरियंस को बहुत ही खूबसूरत बनाया है। इसी सिलसिले में आज हम बात करने जा रहे हैं the general manager of South Central Railway Shri Arun Kumar Jain ji से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के इस प्रोग्राम में। आपसे बात करने से पहले मैं हमारी ऑडियंस को बताना चाहती हूँ कि Arun Kumar Jain जी गोरखपुर से हैं। उन्होंने अपनी पढ़ाई आईआईटी खड़गपुर से करी है। इंडियन इंजीनियरिंग सर्विस के वो ऑफिसर रहे हैं। कई सारे इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस जैसे INSEAD, ISB, Hyderabad ISB Mohali से इन्होंने बतौर अपनी ट्रेनिंग ली है। काफ़ी डायनामिक पर्सनालिटी है जिनके नेतृत्व में आज south central railway कई बुलंदियों को और ऊंचाइयों को छू रहा है। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद, नमस्कार और दूरदर्शन के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
नमस्कार। आज जो हम सिकंदराबाद स्टेशन हो गया, south central railway division में जो काफ़ी सारे रेलवे स्टेशन जो आज हम देख रहे हैं, इनकी देखरेख में, इनकी अपकीप में south central railway आपके नेतृत्व में क्या-क्या इनिशिएटिव्स ले रहा है, ये आज हमारी ऑडियंस को प्लीज़ बताइए।
जैसा कि आपने देखा होगा कि south central railway के लगभग सभी स्टेशनों पर साफ़ सफाई का स्तर काफ़ी उच्च है और इसमें हम पूरा ध्यान देते हैं कि उसकी साफ़ सफाई का जो भी तरीका है, हम मैकेनाइज्ड क्लीनिंग कराते हैं बड़े-बड़े स्टेशनों की, जिससे कि जो सफाई बनी रहे।
जी। जी।
और उसके अलावा हमने इनमें सुधार करने के लिए अभी आपने देखा होगा तीन बड़े स्टेशंस हमारे south central railway के, जैसे सिकंदराबाद, नेल्लोर एंड तिरुपति स्टेशन, यहाँ पर हमने इनका मेजर रीडेवलपमेंट का प्लान किया है और काम भी शुरू हो गया है।
जी। ओके।
और इन स्टेशनों पर हम जैसे कहते हैं विश्व स्तरीय सुविधाएं देंगे, आपको एयरपोर्ट जैसा अनुभव होगा।
जी। <laughs>
आ, आपने देखा होगा काम चल रहा है अभी, काम पूरा होने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन जब पूरा हो जाएगा तो आपको विश्व स्तरीय सुविधाएं मिलेंगी।
जी। जी।
जैसे कि जो यात्री आने वाले और जाने वाले, उनको हमने कोशिश की है कि उनको अलग-अलग रखा जाए, या फिर जैसे उसमें फूड कोर्ट्स होंगे, एयर लाउंजेज होंगे, जहाँ की यात्री अपना समय बिता सकते हैं, खाने पीने का सुविधा मिलेगी, वेटिंग की सुविधा होगी, लिफ्ट्स होंगी, एस्केलेटर्स होंगे, और जो फसाड होगा, सर्कुलेटिंग एरिया होगा, पार्किंग होगी, बहुत ही बड़े स्तर पर हमने इसको प्लान किया है।
अच्छा। फैंटास्टिक। जी। जी।
तो ये तो बात हुई तीन स्टेशनों की, बड़े स्टेशनों की। इसके अलावा हमारे आठ स्टेशन और हैं जहाँ पर कि हमने इस काम को लिया है और अभी वो इनिशियल स्टेज में यानी कि टेक्नो इकोनॉमिक फिजिबिलिटी हम उनकी करा रहे हैं।
जी।
इसके अलावा 105 स्टेशन और हैं जो कि मतलब मध्यम या छोटे स्टेशंस जिनको आप कह सकते हैं, जहाँ पर कि हम काम कर रहे हैं।
अच्छा। जी।
इसको अमृत भारत स्टेशन स्कीम करके बोला गया, उसके अंतर्गत हमने 105 स्टेशन लिए हैं और उन पर भी काफ़ी सुविधाएं हम प्रदान करेंगे।
अच्छा।
तो न केवल साफ़ सफाई बट देखने में भी आपको जो है बिल्कुल अलग अनुभव होगा।
जी, रेलवेज़ की आप फेसलिफ्ट, उसकी जो लुक एंड फील है, ट्रैवल एक्सपीरियंस है, वो सारा कुछ चेंज कर रहे हैं। इसमें काफ़ी सुधार ऐसे देखने को मिल ही रहा है because Vande Bharat ने ऐसा एक बज़ क्रिएट किया है पूरे देश में।
जी।
इतनी खूबसूरत ट्रेन है जो हम शायद पहले फॉरेन कंट्रीज़ में देखा करते थे, आज अपने स्टेशंस पर अपने शहर में देखकर एक जो प्राउड फीलिंग आती है कि हमारा देश भी उस लेवल पर पहुंचने की कोशिश कर रहा है। सर, वंदे भारत ट्रेन्स के बारे में भी आ, हमें हमें बताइए।
दर्शकों को ये जानकर बड़ी खुशी होगी कि वंदे भारत ट्रेन पूरी तरह से भारत में निर्मित है और जिसको मेक इन इंडिया या मेड इन इंडिया जो भी आप कहना चाहें, पूरी तरह से भारत में निर्मित है।
फैंटास्टिक। जी। <laughs>
तो इसका हम सभी को गर्व होना चाहिए।
बिल्कुल।
और ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन है, इसमें कई तरह की सुविधाएं हैं, जैसे कुशन वाली सीट्स हैं, 360 डिग्री सीट आप घुमा सकते हैं, जिससे कि आप बाहर का नज़ारा लेना चाहें तो अच्छे से ले सकते हैं।
जी। जी।
इसकी स्पीड, मैक्सिमम स्पीड इसकी 160 किलोमीटर पर आवर है, बट अभी हमारे जो सेक्शंस हैं उनमें 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है।
वाओ। जी।
और इसमें जो मल्टीपल पावर वाला सिस्टम होता है, जिसकी वजह से इसकी स्पीड पिकअप करने में और ब्रेकिंग भी इसकी अलग है, जिससे कि ब्रेक लगाने में जो टाइम खर्च होता था वो अब कम होता है। तो जिस, जिसकी वजह से एक तो इसकी स्पीड ज़्यादा है, दूसरा स्पीड पिकअप करने में और ब्रेक लगाने में टाइम कम लगने से हमारा जो रनिंग टाइम है वो कम हो जाता है।
जी। ओह।
अभी हमने पहले आठ अप्रैल को एक शुरू की थी वंदे भारत एक्सप्रेस सिकंदराबाद और विशाखापट्टनम के बीच में, जो करीब साढ़े आठ घंटे लेती है एक डायरेक्शन में, जबकि और ट्रेन्स करीब ग्यारह साढ़े ग्यारह घंटे लेती हैं।
जी। ओह।
तो उसके मुकाबले काफ़ी कम समय लगता है।
जी।
और आपको ये जान के खुशी होगी कि सौ परसेंट से भी ज़्यादा इसकी ऑक्यूपेंसी है।
ओह।
और दूसरी ट्रेन हमने अभी पिछले महीने ही शुरू की थी, यहाँ से तिरुपति के लिए, सिकंदराबाद से तिरुपति के लिए।
जी। ओके।
तो शुरू में वो आठ कोच की ट्रेन थी और जब हमने देखा कि उसमें वेटिंग लिस्ट काफ़ी है, लोगों की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, तो रेलवे मंत्रालय ने हमको सिक्सटीन कोच की ट्रेन दी, जो हमने सत्रह मई से चालू की है।
जी। अरे वाह। जी।
और आपको फिर से खुशी होगी ये जानकर के कि इसकी ऑक्यूपेंसी भी हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है।
फैंटास्टिक।
मैंने इंटरेक्ट भी किया था विशाखापट्टनम वाली वंदे भारत में, मैंने पैसेंजर से इंटरेक्ट किया था, तो मतलब आप उनके चेहरे पर खुशी और एक गर्व आप देख सकते हैं।
जी। जी। So but it is amazing कि अ, इतना इतना जो अ, बढ़िया रिस्पॉन्स रहा है वंदे भारत ट्रेन्स का, अ, जिसमें आप बोल रहे हैं कि आपने कोचेस बढ़ाई हैं, आपने ट्रेन्स भी बढ़ाई हैं। It speaks volumes की South Central Railway की जो कैपेसिटी है इमीडिएटली इस चेंज को हैंडल करने की, इस इस ट्रैफिक को हैंडल करने की, ये कैपेबिलिटी, ये जो सक्षमता है आपकी, ये भी बहुत काबिल तारीफ़ है। It speaks volume कि आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर आपने बनाया है South Central Railway में, आपकी जो टीम है वो इस स्तर पर इस एबिलिटी को, इस ट्रैफिक को हैंडल करने की जो कैपेबिलिटी रखती है, वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है।
बताना चाहूँगा कि न सिर्फ South Central Railway बल्कि पूरी भारतीय रेलवे का ये कल्चर है कि जब ज़रूरत होती है तो फिर हम ना दिन देखते हैं, ना रात देखते हैं, ना समय देखते हैं, और बस एक ही लक्ष्य दिमाग में रहता है कि बस ये काम करना है।
अमेजिंग,
वो उस लक्ष्य को लेकर के हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अमेजिंग। हाल फिलहाल में अ, भारत गौरव ट्रेन जो अभी अ, शुरू हुई है, जिसमें कि टूरिस्ट प्लेसेस हम घूम सकते हैं, कई जो जो टूरिस्ट जगहों को कवर करती है वो, अ, उसके बारे में भी हमें बताइए, उसका रिस्पॉन्स कैसा रहा है क्या?
हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि वो नॉर्थ में और ईस्ट में ही स्टार्ट हुई है, साउथ में भी इसे लाने का कुछ प्लान है?
नहीं, साउथ में भी भारत गौरव ट्रेन स्टार्ट हुई हैं और जो पहली ट्रेन स्टार्ट हुई थी बेसिकली मतलब तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के लोगों के लिए थी और इन लोगों को लेकर के पुरी, प्रयागराज, बनारस ऐसे जगह के दर्शन करा करके वो वापस लेके आना था।
जी। अच्छा। अच्छा। ब्यूटीफुल। जी।
तो सिकंदराबाद से ये ट्रेन स्टार्ट हुई थी और इसमें जो जहाँ से पैसेंजर्स चढ़ सकें या उतर सकें वो स्टॉपेजेस सिर्फ तेलुगु जो राज्य हैं हमारे तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में रखे गए थे।
जी। ओह! जी।
और उसके बाद में सेम रूट पर तीन ट्रेन और चलाई गई।
अच्छा।
मतलब ये लोगों का उत्साह इतना था कि वो वो सारी ट्रेन्स एडवांस में बुक हो गई।
बुक हो गई, वाओ!
और उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी जो पीएसयू है, रेलवे की पीएसयू है एक आईआरसीटीसी, वो इस ट्रेन को रन करती है।
जी।
तो इसमें आपको सिर्फ एक बार टिकट लेना है, उसमें पूरा पैकेज शामिल है आपका, ट्रेन की बर्थ है, अगर कहीं होटल में आप रुकाने की ज़रूरत पड़ती है तो वो उस होटल का खर्चा, आपके खाने पीने का खर्चा, ट्रेन के अंदर और ट्रेन के बाहर, फिर जहाँ भी प्लेसेस पे विज़िट करने ले जाते हैं वहाँ गाइड और टूर ऑपरेटर से टाई अप किया है।
जी। अच्छा। अच्छा।
तो मतलब जो पैसेंजर एक बार टिकट खरीदता है तो उसमें सब कुछ शामिल है, उसको फिर कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सारी सुविधाएं उसमें हैं।
ओह!
एक छोटे से एक केबिन में मंदिर भी बनाया गया कि जो जो हमारे सीनियर सिटीजन लोग होते हैं, जिनको आदत होती है कि सुबह उठ कर के एक बार दिन में पूजा करना है, तो वो पूजा भी कर सकते हैं।
अरे वाह! <laughs> जी। वाह!
तो ख़ास तौर से मतलब सीनियर सिटीजन्स के लिए, और मैंने देखा भी, मैंने इंटरेक्ट किया था तो काफ़ी उत्साहित थे लोग वो उनको, क्योंकि आजकल की जनरेशन के पास में इतना समय नहीं है कि वो अपने पेरेंट्स को या अपने बड़े लोगों को साथ में ले जा कर के तीर्थ यात्रा या भारत दर्शन कराएं।
जी। बिल्कुल। जी।
तो ये ट्रेन एक ऐसी है जिसमें कि आईआरसीटीसी का स्टाफ उनकी पूरी केयर करता है और वो लोग बड़ी खुशी-खुशी जो है अपनी यात्रा करके आते हैं।
वाह!
जैसा कि मैंने बताया कि अभी जो भारत गौरव ट्रेन चल रही है, जो पुरी, कोणार्क, गया, प्रयागराज, काशी, अयोध्या जैसी जगह को कवर करती है और सभी फुल जा रही हैं।
जी। अच्छा।
और अब इसके बाद में एक दूसरी इटिनरी प्लान की है जिसमें सिकंदराबाद से ट्रेन चलेगी, जो देहरादून, हरिद्वार,
जी। जी।
आगरा, मथुरा जैसी जगह को कवर करते हुए वापस सिकंदराबाद लेकर के आएगी और उसकी भी पूरी बुकिंग हो चुकी है।
जी। <laughs> वो भी फुल है।
तो जैसा मैं देखता हूँ कि लोगों के अंदर इतना उत्साह है उस ट्रेन के लिए और और जैसे डिमांड आएगी और जैसे रिस्पॉन्स होगा उसके हिसाब से हम और ट्रेन चलाएंगे।
<laughs> जी। जी। सर, आपका जो करियर रहा है रेलवेज़ के साथ, तीस वर्ष से आप रेलवेज़ में काम कर रहे हैं, बतौर रेलवेज़ में जुड़े हैं, कई सारे सीनियर पोजीशंस आप होल्ड कर चुके हैं। तीस साल पहले का रेलवेज़ और आज के रेलवेज़ में जो इंफ्रास्ट्रक्चर का चेंज आया है, जो आप as as a general manager आप जो टीम लीड कर रहे हैं, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में जो चेंजेस लाई हैं, वो हमारी ऑडियंस को बताइए, क्योंकि हम सिर्फ रेलवेज़ का चेहरा देखते हैं, बट पीछे की जो मेहनत होती है, पीछे जो आप चेंजेस करते हैं बतौर ट्रैक्स पे हो या फिर स्टेशन के काम पे हो, ओवरऑल जो ट्रैक्स की स्पीड बढ़ाने की बात हो, जैसे वंदे भारत करता है, 130 किलोमीटर अपने आप में अपने देश में एक बहुत ही सिग्निफिकेंट स्पीड है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज आपने और आपकी टीम ने जो काम किया है वो आज हमारी ऑडियंस को प्लीज़ बताइए।
मुझे लगभग पैंतीस साल हो गए हैं रेल सेवा में और बिना इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव किए हम सर्विसेज इम्प्रूव नहीं कर सकते हैं, ये बेसिक रिक्वायरमेंट है।
जी। ट्रू।
और जैसा कि आप देखते हैं कि पहले जो ट्रेन्स की संख्या थी, अभी ट्रेन्स की संख्या बढ़ी है। जो माल का लदान पहले रेलवे करती थी और अभी जो कर रहे हैं उसमें काफ़ी बढ़ोतरी हुई है और बिना इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाए ये संभव नहीं था।
जी। जी। ट्रू।
तो रेलवे में इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफ़ी ध्यान दिया जाता है और पिछले आठ नौ वर्षों से तो इस पर काफ़ी ध्यान दिया गया है।
जी।
मैं अपने South Central Railway का बता सकता हूँ कि हमने वर्ष 2022-23 में करीब तीन सौ चौरासी किलोमीटर ट्रैक, नया ट्रैक कमीशन किया। नया ट्रैक मतलब नई लाइन या डबलिंग या ट्रिपलिंग करके, तो उससे हमने जो सेक्शन की कैपेसिटी अपनी बढ़ाई है, जिसकी वजह से हम एडिशनल ट्रेन्स रन कर सकते हैं और हम ज़्यादा मालगाड़ियाँ चला सकते हैं।
अच्छा। जी।
तो तो धीरे धीरे हुआ है, लेकिन पिछले आठ नौ वर्ष में इसमें काफ़ी फोकस रहा है और उसकी वजह से काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा है हमारा।
जी, जिसकी वजह से I think ये भी जो ट्रैवल टाइम है पैसेंजर्स का, जो ट्रेन्स ज़्यादातर स्टॉप करती है आउटर पे या फिर उसमें भी काफ़ी सुधार आया है। जो डिले होती थी, जो हम आमतौर पे पहले देखा करते थे कि ट्रेन आधा घंटा लेट चल रही है, एक घंटा लेट चल रही है, उसमें भी काफ़ी सुधार आया है। आप जो जिस तरीके से हमें बता रहे थे कि आपने जो लाइंस बढ़ाई हैं, सेक्शंस बढ़ाए हैं और कई सारे जो छोटे-छोटे स्टेशंस हैं उसे भी एम्पावर किया है इस ट्रैफिक को रिड्यूस करने के लिए, उसके बारे में भी हमें कुछ बताइए।
ट्रैक के अलावा हमने ट्रेन्स की स्पीड बढ़ाई है, जैसे कि एलएचबी कोचेज़ का आपने नाम सुना होगा, जो उसी ट्रैक पर हायर स्पीड से चल सकते हैं।
जी।
जो हमारे पुराने कोचेज़ थे उनकी speed limit 110 kilometre per hour रहती थी और जो कि एलएचबी कोचेज़ हैं उनकी स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर है।
अच्छा। अच्छा।
पिछले वर्ष 2022-23 में हमने करीब साढ़े सत्रह सौ किलोमीटर ट्रैक की स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर कर दी।
अच्छा।
तो हमारी जितनी भी एलएचबी ट्रेन्स हैं उस सेक्शन में 130 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती हैं।
जी।
और मैं सेक्शन बताना चाहूँगा कि हमारा बलारशाह से काजीपेट, काजीपेट से विजयवाड़ा, विजयवाड़ा से गुडूर, जो कि हमारा नॉर्थ साउथ रूट है।
जी।
फिर विशाखापट्टनम टू विजयवाड़ा जो हमारा ईस्ट कोस्ट रूट है, और इसके अलावा हमारा वाड़ी से रेनीगुंटा जो वेस्ट साउथ रूट है, और सिकंदराबाद काजीपेट।
जी।
तो लगभग साढ़े सत्रह सौ किलोमीटर में हमने स्पीड बढ़ा करके, जिससे कि ट्रेनों की गति में सुधार हुआ है, आ, कम समय लग रहा है।
जी।
तो इसमें दोनों ही चीज़ें, ट्रैक में भी सुधार किया है और हमने रोलिंग स्टॉक जो यानी कि कोचेज़ हैं वो एलएचबी किए हैं।
जी।
तो उससे उसके अलावा स्टेशंस पर जहाँ जहाँ हमको लगता है कि रिक्वायरमेंट है वहाँ हमने नंबर ऑफ़ लाइंस बढ़ाई हैं, नंबर ऑफ़ प्लेटफॉर्म्स बढ़ाए हैं, जिससे कि हम ज़्यादा ट्रेन्स हैंडल कर सकें स्टेशंस पर। तो हमने लिंगमपल्ली में एक टर्मिनल बनाया।
अच्छा।
काफ़ी ट्रेन्स हम लिंगमपल्ली से स्टार्ट कर रहे हैं।
जी।
जैसा कि आप जानते हैं कि जहाँ से जब ट्रेन स्टार्ट होती है तो वहाँ करीब करीब आधा घंटा उसको प्लेटफॉर्म पे रखना पड़ता है पहले।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अब वो ट्रेन लिंगमपल्ली से स्टार्ट होती है और सिकंदराबाद 10 मिनट रुक करके चली जाती है। तो इससे हमारी सिकंदराबाद स्टेशन की ट्रेन हैंडलिंग कैपेसिटी बढ़ गई। एक हम अभी चरलापल्ली में शुरू करने जा रहे हैं, उसमें काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है।
अच्छा।
दिसंबर 2023 तक हम उसको कंप्लीट करने का हम टारगेट लेके चल रहे हैं।
फैंटास्टिक।
तो फिर हम कुछ ट्रेन वहाँ से स्टार्ट कर सकेंगे। तो जो शिकायत रहती है या अक्सर देखा है कि हाँ ट्रेन ब, किसी बड़े स्टेशन के पहले आउटर पर रुक जाती है तो वो समस्याएं कम हो जाएंगी।
जी। जी, जी।
इसके अलावा हमने कई जगह पर बाईपास लाइंस बनाए हैं जिससे कि हम अपनी गुड्स ट्रेन को हम बिना स्टेशन पर लाए बाईपास करके आगे ले जाएं, जिससे कि हमारा स्टेशन सिर्फ पैसेंजर ट्रेन्स को हैंडल करने के लिए रहे और हम ज़्यादा पैसेंजर ट्रेन्स हैंडल कर सकें।
जी। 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 फैंटास्टिक सर, ये सारा कुछ जो इम्प्लीमेंट हो रहा है, ये जो बाईपास लाइंस और ये जो सैटेलाइट स्टेशंस की आप बात कर रहे हैं, ख़ास तौर पर ध्यान दिया जाएगा स्पीड ट्रेन्स की, ये सारा कुछ इतनी खूबसूरती से इम्प्लीमेंट हो रहा है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एलिमेंट को ध्यान रखते हुए, वो है सेफ्टी। टचवुड हमने देखा है कि जो ट्रेन्स के पहले एक्सीडेंट होते थे, चाहे स्पीड भी इतनी ज़्यादा ना हो, बट ये भी बहुत काबिल तारीफ़ है सर कि इतना सेफ्टी पे भी ध्यान दिया जा रहा है। ट्रेन्स की सेफ्टी, पैसेंजर्स की सेफ्टी, ओवरऑल जो ट्रैक्स की भी सेफ्टी है, ये सारा कुछ भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है रेलवेज़ को इस लेवल पर आज लेकर जाने के लिए। तो ख़ास तौर पर सेफ्टी का क्या ध्यान है सर, वो उस बारे में हमें बताइए।
सेफ्टी के लिए हम कई दिशाओं में काम कर रहे हैं।
जी।
एक तो जो हमारा रोलिंग स्टॉक है, कोचेज़, तो हम धीरे धीरे हमारे जो पुराने आईसीएफ कोचेज़ हैं उनको हम चेंज करके एलएचबी कोचेज़ में करते जा रहे हैं, जो कि काफ़ी सेफ़ हैं।
जी। जी।
और अगर कोई ड्रेलमेंट होता है तो उसमें वो उनके कैप्साइज होने की संभावना बहुत कम होती है, तो इसलिए जो यात्रियों को जान माल जान का नुकसान कम रहे, तो धीरे धीरे हम रो, रोलिंग स्टॉक चेंज कर रहे हैं।
अच्छा। जी।
दूसरा, हम ट्रैक के मेंटेनेंस पर और ट्रैक के जो पुराने ट्रैक हैं उनको बदलने पर बहुत ध्यान दे रहे हैं। और पिछले साल भी और उससे भी पिछले साल, पिछले कई सालों से south central railway track के मेंटेनेंस के मामले में मतलब top position, one of the top positions में रहता है वो, मतलब फर्स्ट या सेकंड पोजीशन में रहता है, जिसमें हमारा ट्रैक रेल का बदलना है, ट्रैक की मेंटेनेंस है, सब कुछ मिला करके हम लोग जो है या तो टॉप या सेकंड पोजीशन पर रहते हैं।
फैंटास्टिक। फैंटास्टिक।
इसके अलावा हमने South Central Railway ने एक जो कि पायलट है इस फील्ड में, वो है हमने कवच सिस्टम लगाया है।
अच्छा।
हाँ, कवच सिस्टम क्या करता है कि वो अगर जो ड्राइवर है ट्रेन का, अगर वो उससे कोई गलती हो जाती है और तो उसको भी वो रोक सकता है और वो दो ट्रेनों की टक्कर को रोक सकता है।
जी। अच्छा।
जी। और हमारे यहाँ करीब साढ़े चौदह सौ किलोमीटर में कवच लगा हुआ है। अगर मैं सेक्शन बताऊँ तो हमारा सिकंदराबाद से बाड़ी और उधर आप देखें तो मनमाड से नांदेड़, मुदखेड़, हैदराबाद होते हुए गुंटकल तक है, और ये विकाराबाद से परली होते हुए
अच्छा।
तो करीब साढ़े चौदह सौ किलोमीटर में ये कवच लगा हुआ है।
जी।
और ये अभी जो है सिर्फ साउथ सेंट्रल रेलवे में है।
ओह!
अब बाकी रेलवेज़ में धीरे धीरे इसका काम शुरू हो रहा है।
अच्छा।
हाँ, तो तो इसलिए मैंने जैसे कहा कि कई दिशाओं में काम करना, सेफ्टी किसी एक चीज़ को ठीक करने से नहीं हो सकती, हमें सभी तरफ काम करना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हमारे रोलिंग स्टॉक, ट्रैक और कवच, ये सब मिलाकर के हमें एक सुरक्षित रेलवे प्रदान करते हैं।
बिल्कुल, निश्चिंत होकर सांस लीजिए और अगर आप कहीं यात्रा करने वाले हैं तो इमीडिएटली जाकर अपनी टिकट बुक करिए। हम एक छोटा सा ब्रेक लेकर बस अभी वापस आते हैं दूरदर्शन यादगिरी के इस हिंदी प्रोग्राम Chameli की प्रस्तुति में, जिसमें हम बात कर रहे हैं the general manager of South Central Railway Shri Arun Kumar Jain ji से। Welcome back. आज हम south central railway के जो जनरल मैनेजर हैं Shri Arun Kumar Jain जी से बात कर रहे हैं। वह हमें बता रहे थे कि उन्होंने as a, as a team, as South Central Railway के जो हेड है, उन्होंने सेफ्टी को लेकर हमारी जो यात्रा है उसे काफ़ी सुखद और राहत भरी, जो हमें सेटिस्फैक्शन मिलता है आज जो ट्रेन में ट्रैवल करके, इस बात का हमें, हम सुकून से सो सकते हैं कि हम जिस कोच में ट्रैवल कर रहे हैं, जिस ट्रेन में हम ट्रैवल कर रहे हैं, वह सुरक्षित हमें हमारे डेस्टिनेशन पर पहुंचाएगी, हमारी फैमिली को, हमारी जान को, हमारे माल को हमारे, अ, सही सलामत हमारे डेस्टिनेशन पर पहुंचाएगी। इसके लिए South Central Railway Arun Kumar Jain ji की टीम ने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं। अ, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे एक बहुत ही, अ, इम्पॉर्टेंट सेफ्टी फीचर कवच के बारे में, जो कि, अ, बहुत, अ, खुशी की बात है कि अभी फ़िलहाल south central railway में इम्प्लीमेंटेड है, बट पूरे देश भर में उसे, अ, एम्यूलेट किया जा रहा है, उसे रिपीट किया जा रहा है। और Arun Kumar Jain जी जो कि मेक इन इंडिया कॉन्सेप्ट से बहुत ही, अ, क्लोजली जुड़े हैं, अ, कवच के भी, अ, निर्माण में अब बहुत ही क्लोजली जुड़े रहे हैं। हमें कवच के बारे में और बताइए, इस सेफ्टी फीचर्स से पैसेंजर्स को आज किस तरह से बेनिफिट मिल रहा है, उसके बारे में हमें बताइए।
रेलवे की एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है आरडीएसओ, मैं वहाँ भी काम किया था।
जी।
तो जब मैं वहाँ पर था तो उस समय कवच का डेवलपमेंट शुरू किया था।
जी। अच्छा।
तो मैं शुरू से इससे जुड़ा हुआ हूँ और उसके बाद में मेरी किस्मत की मैंने मेरी पोस्टिंग साउथ सेंट्रल रेलवे में हुई जहाँ की कवच लगाया जा रहा था।
अरे वाह,
तो तो डेवलपमेंट से लेकर के उसके इम्प्लीमेंटेशन तक मैं इससे काफ़ी करीब से जुड़ा रहा।
फैंटास्टिक। <laughs> जी।
आ, मैं ये बताना चाहूँगा, एक तो ये कि ये पूरी तरह से भारतीय टेक्नोलॉजी है।
अमेजिंग।
इसमें कहीं भी किसी भी रूप में कहीं बाहर की टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं किया गया, पूरी तरह से इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है और इंडिया में ही इसको मैन्युफैक्चर किया जा रहा है।
जी।
आ, ये ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है और बाहर के देशों में भी ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम है, लेकिन ये उनसे कहीं आगे है फीचर वाइज और कॉस्ट वाइज काफ़ी कम है।
जी। अच्छा।
तो हमारा जो एम है वो ये है कि हम भारत ना इसे सिर्फ भारत में लगाएं बल्कि इसके भारत के बाहर के देशों में भी इसको एक्सपोर्ट करें, एक्सपोर्ट करें जी।
आप इस टेक्नोलॉजी को भी एक्सपोर्ट करें। फैंटास्टिक।
तो ये इसका उद्देश्य है। अब मैं आता हूँ कवच के फीचर्स के बारे में।
जी।
जैसे कि कहीं आपने देखा होगा कि कॉशन ऑर्डर लगे रहते हैं सेक्शन में, कहीं काम चल रहा है जहाँ की स्पीड ट्रेन की कम होनी चाहिए या ट्रेन कभी प्लेटफॉर्म लाइन पे जाती है तो स्लो जानी चाहिए, तो ये उसको मॉनिटर करता है सिस्टम।
जी। जी।
कवच सिस्टम उस स्पीड को भी मॉनिटर करता है।
अच्छा।
तो अगर किसी वजह से ट्रेन जो प्रेस्क्राइब्ड स्पीड से अगर ज़्यादा जा रही है तो ये उसमें ब्रेक लगा करके उसको स्पीड को कम करता है।
जी।
इसके अलावा सेक्शन की स्पीड है, कभी किसी वजह से अगर सेक्शन में हायर स्पीड पे ट्रेन चल रही है तो उसको भी कंट्रोल करता है। लेवल क्रॉसिंग गेट होते हैं, तो जो नियम है कि लेवल क्रॉसिंग गेट के पहले हॉर्न बजाना चाहिए ताकि जो लोग नीचे से क्रॉस करते रहते हैं उनको एक अलर्ट मिल जाए कि ट्रेन आने वाली है।
जी। अच्छा। जी। जी।
तो ये सिस्टम अपने आप हॉर्न भी बजाता है लेवल क्रॉसिंग गेट के पहले।
अच्छा।
जी। और अगर रेड सिग्नल है तो उसके पहले ट्रेन को रोकने का काम भी ये करता है।
ओह!
और ये पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम है, इसमें किसी ह्यूमन इंटरवेंशन की ज़रूरत नहीं है। तो अगर तो बेसिकली ह्यूमन एरर को ओवरकम करने के लिए ये सिस्टम है और इसको पूरी तरह से भारत में बनाया जा रहा है।
फैंटास्टिक। जी।
और जैसा मैंने बताया कि अभी सिर्फ South Central Railway में है, लेकिन अब दूसरी रेलवेज़ में भी इसको लगाया जा रहा है। और पिछले वर्ष माननीय रेल मंत्री जी और उस समय जो हमारे चेयरमैन रेलवे बोर्ड थे वो लोग यहाँ आए थे, उन्होंने पूरे सिस्टम का डेमोन्स्ट्रेशन लिया और उन्हें अपने भारतीय रेलवे के इंजीनियर्स पे काफ़ी गर्व भी हुआ है।
अच्छा। अमेजिंग। कहा जा सकता है कि कवच is your baby. आपने right from research to inception to implementation Kavach पे पूरी तरह से काम किया है। बहुत ही सराहनीय uh, बात।
ये मेरा सौभाग्य है कि मैं इस सिस्टम के साथ शुरू से लेकर अभी तक किसी ना किसी रूप में जुड़ा हुआ हूँ मैं।
<laughs> जी। जी, फैंटास्टिक। इसे मतलब वही कह सकते हैं ना कि आप आपका यहाँ आना बनता था because पहला इम्प्लीमेंटेशन कवच का, जैसे आप आपकी टीम ने रिसर्च किया है, आप बहुत इससे क्लोजली जुड़े रहे हैं। सर, अब बात करते हैं South Central Railway, जैसे आप हमें ब्रेक पे जाने से पहले भी बता रहे थे, जो इंफ्रास्ट्रक्चर आप क्रिएट कर रहे हैं, जिस तरह से हम फेस लिफ्ट कर रहे हैं सिकंदराबाद स्टेशन का, जैसे वहाँ पे छोटे शॉप्स या फिर food courts, basically waiting time, you know, आप वहाँ पे जैसे एयरपोर्ट लाउंजेस में आप चाहते हैं कि लोग पहले आके वहाँ पे करें, so we avoid last minute rush, क्योंकि उसमें भी हमने काफ़ी देखा है लोग चलती ट्रेन में जब चढ़ने की कोशिश करते हैं तो उसमें भी काफ़ी एक्सीडेंट्स होते हैं। सो ये सारा कुछ जो थॉट प्रोसेस है, ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर आप क्रिएट कर रहे हैं, इसमें लोकल जो टीम्स हैं, लोकल आर्टिसंस हैं, जो इकोसिस्टम आप क्रिएट कर रहे हैं, ये बहुत ही खूबसूरत इनिशिएटिव है, बहुत ही छोटी सी बात है but it's a very thoughtful initiative. इसके बारे में हमें बताइए।
पिछले साल बजट में ये अनाउंस किया गया था, जिसको हम लोग बोलते हैं one station one product scheme.
अच्छा।
तो जिसमें कि देखिए मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, उनके अपने प्रोडक्ट्स होते हैं, वो अलग बात है, लेकिन जो लोकल प्रोडक्ट्स का जो टेस्ट होता है और उसकी यूटिलिटी होती है, उसको हम नकार नहीं सकते, उसकी अपनी अलग वैल्यू होती है।
जी। बिल्कुल।
ट्रेन में जाते हैं तो कोई कहता है आगरा से मुझे पेठा लेना है, मथुरा से पेड़े लेने हैं, तो वो सबको मालूम है कि पेठा उस वो क्वालिटी या वो टेस्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा जो आगरा में मिलेगा।
हाँ, ट्रू। बिल्कुल।
तो ये तो चलिए कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि पूरे भारत में लोग जानते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि लोकल हैं और वहाँ के लोकल लोग जानते हैं और वो ख़रीदना चाहते हैं।
जी।
तो उसके लिए one station one product scheme शुरू की गई और हमने कई स्टेशंस पर वो स्टॉल लगाए हैं और उसमें जो लोकल लोग हैं वो अपनी आर्ट मतलब हैंडीक्राफ्ट्स या लोकल प्रोडक्ट्स जो हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं, वहाँ रखते हैं और पैसेंजर्स उनको ख़रीदते हैं।
जी। जी।
और मैंने भी कई बार इंटरेक्ट किया है और काफ़ी लोग खुश हैं। उसमें जो महिला उद्योग वाली चीज़ें हैं वो भी आते हैं, तो उससे महिलाओं को भी जो एक रोज़गार में का साधन मिलता है।
जी। जी।
और अभी हम इनको और स्टेशंस पर बढ़ाने जा रहे हैं।
अच्छा।
South Central Railway पर सत्तर स्टेशंस पर हमने वन स्टेशन वन प्रोडक्ट वाले स्टॉल्स लगाए हैं।
जी।
और इसमें जो लोकल आर्ट्स हैं, जैसे कि वुडन कार्विंग का तिरुपति में है, कोंडापल्ली टॉयज़ हैं, पोचमपल्ली साड़ी हैं, गदवाल साड़ीज़ हैं, मिलेट्स हैं, अचार हैं, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो स्टेशंस पे लोग पैसेंजर्स लोग ख़रीद रहे हैं और उसको बड़ा पसंद भी कर रहे हैं उसको।
अच्छा। जी। एक जैसे बोलना चाहिए एक बहुत ही खूबसूरत सा थॉट प्रोसेस है सर ये कि आप रेलवे से ना केवल पैसेंजर्स को सिर्फ एक डेस्टिनेशन से दूसरी डेस्टिनेशन पहुंचा रहे हैं, उनकी जो मेन ज़रूरत है उसे पूरा कर रहे हैं, बट एक एक्सपीरियंशियल जर्नी दे रहे हैं उन्हें। And that is one part of it. Second part, आप एक इनडायरेक्ट रेवेन्यू जो इनडायरेक्टली भी आप लोगों को एक इकोसिस्टम क्रिएट कर रहे हैं, उनकी ज़िंदगी को आप एक न्यू मीनिंग दे रहे हैं कि भाई अब हम रेलवे स्टेशन जाकर भी अपनी you know आमदनी बढ़ा सकते हैं, कई सारे लोगों को छू सकते हैं और हम देश भर में हमारी जो लोकल टैलेंट है या जो लोकल हमारे प्रोडक्ट्स हैं उसे एक नेशनल लेवल पर लेके जाए। ये एक बहुत ही एंड टू एंड जो इकोसिस्टम रेलवेज क्रिएट कर रहा है, because हमारा लार्जेस्ट नेटवर्क है शायद ट्रेन्स का और ट्रैक्स का, तो मतलब hats off sir, South Central Railway specifically to you and आपकी टीम को कि आप इतनी छोटी छोटी चीज़ों का भी ध्यान रख रहे हैं। सर, हम ये बात करना चाह रहे हैं about the growth of railways. जैसे हम पहले एक बहुत ही नेसेंट स्टेज हो गया, जैसे कोल से जो चलती थी ट्रेन्स, अब हम कोल तो शायद भूल ही गए, <laughs> इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है हर जगह। सो इलेक्ट्रिफिकेशन के मामले में किस तरह से uh, हमने रेलवेज़ की इस जर्नी को आगे बढ़ाया है, इसके बारे में भी प्लीज़ हमें बताइए।
रेलवे का मिशन है कि हमको दिसंबर 2023 तक हमारा जो पूरा ब्रॉड गेज नेटवर्क है उसको हम इलेक्ट्रीफाई कर दें।
जी। अच्छा।
तो उसी क्रम में south central railway ने भी काफ़ी काम किया है और पिछले वर्ष हमने करीब 1017 किलोमीटर रूट को इलेक्ट्रीफाई किया और उसके पिछले वर्ष हमने जो है करीब 770 किलोमीटर रूट इलेक्ट्रीफाई किया था।
जी। अच्छा। जी।
और जो हमने 1017 किलोमीटर किया है, ये जो जितनी जोनल रेलवेज़ में उसमें सेकंड पोजीशन हमारा है।
अच्छा।
जी, तो काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है और दिसंबर 2023 के अंत तक हमारे जो मेन रूट्स हैं, छोटे-छोटे ब्रांच लाइन एक दो कुछ शायद छूट जाएँ, अदरवाइज बाकी हमारे जो मेन रूट्स हैं वो इलेक्ट्रीफाई हो जाएंगे।
जी। जी। जी।
इलेक्ट्रिफिकेशन के कई फ़ायदे हैं।
अच्छा।
अभी क्या होता है कि कुछ पोर्शन में इलेक्ट्रिफिकेशन है, कुछ में नहीं है, तो हमको इंजन चेंज करना पड़ता है, उसमें 15-20 मिनट का समय जाता है। वही अभी हमारा एक इंजन से एंड टू एंड जर्नी रहेगी तो वो हमारी उसमें समय की बचत होगी, उसका फ़ायदा सीधे सीधे पैसेंजर्स को मिलेगा कि वो थोड़ा सा कम समय लगेगा।
जी। जी।
दूसरा हमारा है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन का, जो डीजल इंजन स्टीम से, जैसे बताया स्टीम इंजन कोयले वाले थे उस समय तो बहुत होता था, डीजल से भी होता था, अब धीरे धीरे वो अब जब इलेक्ट्रिक हो जाएगा तो पूरी तरह से वो चीज़ खत्म हो जाएगी, तो जो वो ग्रीन एनवायरनमेंट की तरफ हम बढ़ रहे हैं।
जी। जी। फैंटास्टिक। जी।
इलेक्ट्रिक इंजन जो आ रहे हैं वो अभी ये ज़्यादा पावरफुल हैं, तो स्पीड पिकअप करने में भी कम समय लगता है और हम लंबी ट्रेन चला सकते हैं, तो इसके कई फ़ायदे हैं।
जी। जी। ओह!
दिसंबर 2023 तक हमारे जो मेन रूट्स हैं वो सभी इलेक्ट्रीफाई हो जाएंगे।
फैंटास्टिक।
जी
सो दिसंबर 2023 के बाद हम ये भी देख सकते हैं कि पैसेंजर का जो मे बी कैपेसिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी ट्रेन्स की, समय uh, कम लगेगा, जो इनिशियल पिकअप स्पीड है वो भी एकदम तेज़ हो जाएगी।
जी।
सो, बहुत सारी एडवांटेजेस, फ़ायदे uh, हमारी ऑडियंस जो आज ये प्रोग्राम देख रही है, uh, बहुत सारे फ़ायदे uh, आने वाले हैं आपके प्रति। सो आप अपना जो ट्रिप है, जो आपकी रेलवेज़ के साथ जो ये जर्नी है, उसे क्विकली प्लान कर लीजिए।
सर ये बात हो गई हमारी इंटरस्टेट ट्रैवल की, जैसे हम लंबी डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, जो जो कि हमें टिकट बुक करके, प्लानिंग करके, लगेज कैरी करके, जो स्लीपर वाली ट्रेन्स हम बोलते हैं और जो इंटरस्टेट ट्रैवल हमने देखा है। आ, हम बात ये भी करना चाहते हैं अबाउट लोकल ट्रेन्स, क्योंकि जो डेली का चर्न है पैसेंजर्स का, जो मूवमेंट होती है, वो हमारी जो एम एम टी एस की ट्रेन्स है उससे भी काफ़ी जो डेली पैसेंजर का वॉल्यूम है वो भी आप हैंडल करते हैं। कि इस सर्विस को पहले से और बेहतर बनाने के लिए क्या आपने इनिशिएटिव्स लिए हैं, क्या चेंजेस उसमें आई हैं?
हमने लोकल लोगों की सुविधा के लिए नए सेक्शन शुरू किए हैं एम एम टी एस सर्विस के।
जी।
अभी तक एम एम टी एस सर्विस सिर्फ Lingampalli to Falaknuma and Hyderabad to Falaknuma चलती थी, तो जो हमारा हैदराबाद सिकंदराबाद ट्विन सिटीज़ हैं उसका एक पोर्शन कवर करती थी।
ji. जी।
काफ़ी समय से मांग थी कि और भी सेक्शंस में इसको चलाया जाए, तो पिछले महीने माननीय प्रधानमंत्री जी ने हरी झंडी दिखा करके सिकंदराबाद मेडचल सेक्शन को एम एम टी एस बनाया और उसके अलावा हमने फलकनुमा से एक्सटेंड करके उम्दा नगर तक लेकर के गए हैं हम लोग।
ओह! अच्छा।
तो हमने सिकंदराबाद मेडचल के बीच में 20 एम एम टी एस ट्रेन शुरू की हैं और 20 ट्रेन हमने फलकनुमा से उम्दा नगर तक एक्सटेंड की हैं।
जी।
तो हमारी जो टोटल सर्विसेज पहले 86 हुआ करती थी, वो हमारी 106 ट्रेन सर्विसेज हो गई हैं।
जी। वाओ!
और सिकंदराबाद मेडचल क्योंकि नया सेक्शन था तो एक बार मैंने भी उस ट्रेन में ट्रैवल करके लोगों से इंटरेक्ट किया तो लोग काफ़ी खुश थे क्योंकि इसका किराया बहुत कम है, मतलब पाँच रुपये से शुरू होकर के पंद्रह रुपये पर ख़त्म हो जाता है।
अच्छा। अच्छा। जी। बिल्कुल।
तो जो डेली वर्कर्स हैं, मेड्स हैं, जो मतलब एक्सटीरियर मतलब जो आउटस्कर्ट्स में रहती हैं और सिटी में काम करने आती हैं, सब्जी वाले हैं जो सब्जी लाते हैं विलेजेस से और शहर में आकर के बेचते हैं, या डेली ऑफिस गोयर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो काफ़ी खुश थे इससे।
जी। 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 फैंटास्टिक। सो सर प्राइस ही एक अ, ऐसा पॉइंट है जो अ, शायद हमारे एमएमटीएस के लिए स्टैंड आउट करता है, बिकॉज़ मेरा क्वेश्चन ये है कि हम इसे मेट्रो से किस तरह से कंपेयर कर सकते हैं, बिकॉज़ एमएमटीएस का मेरे ख्याल से रूट अलग है, मेट्रो का रूट अलग है, बट ये दो uh, सुविधाएं हैं जो जैसे आप बोल रहे थे ऑफिस गोअर्स को कनेक्ट करती है, जो हमारे स्टूडेंट्स को है उनको कनेक्ट करती है, और दोनों ही इक्वली सक्सेसफुल है।
जी।
सो, इन दोनों में कोई क्या कंपैरिजन है या दोनों अपनी अपनी जगह?
मेट्रो अभी जो कह सकते हैं कि सिटी एरिया ज़्यादा कवर करती है, जबकि एम एम टी एस जो है, जो आउटस्कर्ट्स हैं उनको भी कवर कर रही है।
अच्छा।
जैसे हम उम्दा नगर तक है, इधर मेडचल तक है, वहाँ तक अभी मेट्रो नहीं है।
जी। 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 जी।
अ, मेट्रो की फ्रीक्वेंसी थोड़ी ज़्यादा होती है तो उसमें जल्दी ट्रेन मिल जाती है। एम एम टी एस क्योंकि उसी ट्रैक पर हमारी और भी ट्रेन चल रही हैं, ये भी चल रही हैं, तो हम उस फ्रीक्वेंसी से नहीं चला सकते।
जी। ट्रू।
पर जो सिटी के आउटस्कर्ट्स में लोग रह रहे हैं, जो एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट्स में जो लोग रह रहे हैं, उनको सिटी सेंटर में आना है तो उसके लिए एम एम टी एस से ज़्यादा सुविधाजनक और कोई ट्रेन नहीं है। और किराए के हिसाब से भी देखें तो मेट्रो के मुकाबले इसका किराया बहुत कम है।
जी, और जैसे आप हाँ। बहुत कम है, सही, ये, ये, ये बहुत ही सही बात कही आपने। सर, आप बता रहे थे कि एम एम टी एस की जो फ्रीक्वेंसी है वो 86 से अभी 106, 106 कर दी है आपने, और पैसेंजर ट्रेन, पैसेंजर्स का भी वॉल्यूम हम देख रहे हैं दिन ब दिन स्टेशंस पर बढ़ता ही जा रहा है। सो, इतना पैसेंजर वॉल्यूम, इतना फ्री ट्रेन्स का जो वॉल्यूम है, गुड्स ट्रेन का भी, ये कैसे हैंडल करते हैं सर? मतलब हम आज भी देखते हैं कोई धक्का मुक्की नहीं, कंजेशन नहीं, पैसेंजर्स भी शांति से आराम से स्टेशंस पर बैठे हैं। इतना वॉल्यूम प्लानिंग ये किस तरह से आप हैंडल करते हैं? Because ये अपने आप में शायद एक केस स्टडी है <laughs> रेलवेज के इंफ्रास्ट्रक्चर पे, पैसेंजर वॉल्यूम हैंडल करने की इस कैपेबिलिटी पे, सेफ्टी पे, ये पैसेंजर वॉल्यूम आप किस तरह से हैंडल करते हैं?
को हैंडल करने के लिए हम समय समय पर जो ऑगमेंटेशन है हमारी कैपेसिटी में करते रहते हैं, चाहे वो ट्रैक की डबलिंग हो, ट्रिपलिंग हो या स्टेशन को बड़ा करना हो, तो हम लोग समय समय पर, क्योंकि हम लोग जो डिमांड है, जो फील्ड की सिचुएशन है, उससे लाइव रहते हैं हम लोग।
जी। True, very true.
तो हमारे जो फील्ड में लोग हैं वो फीडबैक लेते रहते हैं, लोगों से इंटरेक्ट करते हैं या देखते रहते हैं, उसके बेसिस पर हम लोग डिसीजन लेते हैं।
जी।
और समय समय पर जैसे जैसे रिक्वायरमेंट होती है या रिक्वायरमेंट एंटिसिपेटेड होती है, तब भी हम जो है अपना अपने आप को बढ़ाते जाते हैं ताकि कि हम जो बढ़ती हुई डिमांड है उसको हम कैटर कर सकें।
कितनी अच्छी बात है कि एक तो इम्प्लीमेंटेशन स्टेज पर भी आप रेलवेज काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, बट ये जो ये जो थॉट प्रोसेस है कि हम पैसेंजर की इस नीड के साथ जुड़े रहें, इस चेंजिंग सोसाइटी की जो डिमांड है उसके साथ भी जुड़े रहें, और इन हाउस जो आप बोल रहे थे कि रेलवे का एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भी है जिससे आप भी शुरू में जुड़े रहे, आपकी जहाँ पे पोस्टिंग हुई थी, end to end and overall process जो आपने रेलवेज के लिए क्रिएट किया है वो एक बहुत ही ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर है, एक बहुत ही खूबसूरत सा एक स्ट्रक्चर है, अपने आप में एक सेल्फ सफिशिएंट ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे हमें शायद बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े, सब कुछ अब मेक इन इंडिया इंडिजिनस घर बैठे हम बना रहे हैं। और काबिल तारीफ़ है कि हमारे जो रेलवेज़ के इंजीनियर्स भी हैं इतने स्मार्ट है, इतने सशक्त है कि सारी जो टेक्नोलॉजी है वो ना केवल हम इंडिया में बना रहे हैं बल्कि हम उसे एक्सपोर्ट भी करना चाह रहे हैं। ये हमारी आज एक एक ड्रीम है हमारा, एक थॉट प्रोसेस है। आपने अभी ये भी बताया कि एक जो ग्रीन इनिशिएटिव है, जिस जिस हम जब इलेक्ट्रिफिकेशन करते हैं तो जो एयर पोल्यूशन भी होता है वो भी बहुत सिग्निफिकेंटली कम हो जाता है। सो जो ग्रीन इनिशिएटिव्स भी आज South Central Railway आपके नेतृत्व में ले रहा है, आ, किस तरह से, क्योंकि आज क्लाइमेट चेंज का भी काफ़ी फोकस है इंटरनेशनल मतलब कंट्रीज़ का भी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का भी, हम किस तरह से ग्रीन इनिशिएटिव आज यहाँ इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हैं?
ग्रीन एनवायरनमेंट के लिए South Central Railway में काफ़ी काम हो रहा है।
जी।
एक तो हमने अपने जितनी भी लाइट फिटिंग्स हैं वो सारी एलईडी में कर दी हैं, जिससे कि एनर्जी सेव होती है, सेव होती है तो एनवायरनमेंट उतना ही हम ग्रीन कर पाते हैं।
कंजम्पशन कम हो। जी।
इवन हमारे जो एसीज़ हैं, फैंस हैं, वो भी हमने एनर्जी एफिशिएंट लगाए हैं, जिससे कि हम एनर्जी कंजम्पशन कम कम से कम रख सकें।
जी।
दूसरा हमने किया है कि सोलर पैनल पर काफ़ी ध्यान दिया है।
अच्छा।
तो हमारे जो स्टेशन बिल्डिंग्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स हैं, लेवल क्रॉसिंग गेट्स हैं, वर्कशॉप्स हैं, वहाँ पर काफ़ी सोलर पैनल्स लगाए हैं, जिसकी वजह से आज हमारी कैपेसिटी है नाइन मेगावाट हम जनरेट कर रहे हैं सोलर पावर सोलर पावर।
जी। फैंटास्टिक।
तीसरी चीज़ है हमारी कि हमने एनर्जी न्यूट्रल स्टेशंस का कॉन्सेप्ट एक शुरू किया कि उस स्टेशन पर सोलर पैनल से हम उतनी एनर्जी जनरेट करेंगे जितनी कि हमारी कंजम्पशन है, उतनी या उससे ज़्यादा करेंगे, हमको बाहर से एनर्जी लेने की ज़रूरत नहीं पड़े।
जी। ओके।
तो इस समय हमारे 21 स्टेशन ऐसे हैं जिनमें कि हमें बाहर से एनर्जी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, हम सोलर पैनल के ज़रिए ही उस स्टेशन की रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाते हैं।
वाओ।
इसके अलावा हमारे स्टेशंस में हमने और बिल्डिंग्स के लिए एक C I I I G B C एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ग्रीन रेटिंग देती है।
जी। जी।
तो हमारे करीब 23 बिल्डिंग्स और स्टेशंस ये हैं या वर्कशॉप्स हैं जहाँ जिनको कि वो रेटिंग मिली हुई है।
जी। जी।
इसमें कई तरह की रेटिंग होती है, प्लेटिनम है, गोल्ड है, सिल्वर है।
जी।
तो करीब छः हमारे पास प्लेटिनम है, बाकी गोल्ड और सिल्वर है, टोटल 23 वो हैं।
वाओ।
और नेशनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड्स हमको रेगुलरली मिलते रहते हैं। तेलंगाना से भी मिलते हैं, आंध्र प्रदेश से भी मिलते हैं और नेशनल लेवल पर भी मिलते हैं। अभी पिछले वर्ष तो हमको मिला था, तो जो कि माननीय राष्ट्रपति द्वारा दिया गया था वो पुरस्कार।
जी।
तो हम कई क्षेत्रों में इस तरह का काम कर रहे हैं। ये तो हुआ बिजली के क्षेत्र में।
जी।
फिर हमारा है वाटर के लिए, तो तो हम पानी की रिसाइकलिंग करते हैं जिससे कि हम पानी की बचत कर सकें।
जी।
सीवेज वाटर का ट्रीटमेंट करते हैं जिससे कि हम पानी की बचत कर सकें। वो पानी को हम लोग गार्डनिंग के लिए या वॉशिंग वगैरह के लिए, स्टेशन वॉशिंग या उसके लिए यूज़ करते हैं, पीने के लिए नहीं यूज़ करते हैं, बट उससे हम काफ़ी मतलब lakhs of litres of water we are trying to save.
जी।
अमेजिंग।
इसके अलावा हमने जो जो हमारी ट्रेन की सफाई होती है, बाहर एक्सटीरियर की जो धुलाई होती है, तो पहले मैनुअली होती थी, उसमें काफ़ी पानी खर्च होता था, तो हमने ऑटोमेटिक कोच वॉशिंग प्लांट्स लगाए हैं।
जी। जी। अच्छा।
सिकंदराबाद में, हैदराबाद में है, काचीगुड़ा में है, काकीनाडा में है। तो उसमें ऑटोमेटिकली वो ट्रेन एक पर्टिकुलर स्पीड पे जाती है और उसमें ब्रशेस लगे हुए हैं और पानी स्प्रे होता है, तो उसमें काफ़ी कम पानी खर्च होता है, प्लस जो खर्च होता है उसको भी हम फिर रिसाइकिल करते हैं।
अच्छा। रिसाइकिल कर लेते हैं।
मतलब जो एयर पॉल्यूशन है, इलेक्ट्रिसिटी पॉल्यूशन है या आपका जो वाटर पॉल्यूशन है, उस सबको हम कंट्रोल कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं।
जी। सर, ऐसी कोई चीज़ है जो रेलवेज़ नहीं कर रही है आज? <laughs> आपकी बातों से तो ऐसा लग रहा है कि रेलवेज़ को कहीं बाहर जाने की किसी भी चीज़ के लिए ज़रूरत नहीं है। जहाँ ज़रूरत दिखती है वहाँ आप सारा कुछ इन हाउस करने की कोशिश करते हैं।
देखिए, रेलवे को लाइफलाइन माना जाता है, तो लाइफलाइन ये सिर्फ ट्रैवल कर लिए करने के लिए नहीं है, बल्कि सभी फील्ड्स में हम काम करते हैं ताकि हम लाइफलाइन बने रहें।
ये <laughs> जी बिल्कुल। बिल्कुल। जी, आज भी हम जब वापस हमारे बचपन के दिन या लोग देखते हैं, याद करते हैं, तो वो जो जर्नी हम ट्रेन में करते हैं, आज भी लोग बोलते हैं कि वो दिन मतलब याद है जब हम ट्रेन में जाया करते थे। तो ये एक इमोशन है सर जो पूरे देश के साथ शायद जुड़ा हुआ है आज रेलवेज़ में। आ, हमने बात करी ग्रीन इनिशिएटिव्स और इंफ्रास्ट्रक्चर, इलेक्ट्रिफिकेशन, जिसमें बहुत आप it's a investment heavy काम होता है सर ये। बट हमें ये भी जानना है कि रेलवेज़ किस तरह से आ, पैसा बना रहा है, how is the revenue coming from, because ये आप रिसर्च में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसाइकलिंग में भी, एनर्जी एफिशिएंसी में भी, ये सारा कुछ करने के लिए is is railways making enough money, हम ये जानना चाहते हैं।
यस, रेलवे पैसा भी अर्न करता है।
जी।
आ, हमारे दो सेगमेंट हैं, एक पैसेंजर सेगमेंट है, एक फ्रेट सेगमेंट है। तो पैसेंजर सेगमेंट्स में तो पैसेंजर्स जो टिकट खरीदते हैं वो पैसा हमारे पास आता है, और फ्रेट में जो माल का लदान होता है गुड्स ट्रेन में और वो हम एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं तो उससे पैसा आता है।
जी। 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 जी।
तो 2022-23 में हमने रिकॉर्ड तोड़ लदान किया।
अच्छा।
हमने करीब 132 मिलियन टन टोटल लदान किया था, जो कि South Central Railway की हिस्ट्री में सबसे अधिक है। उससे पिछले वर्ष हमने 118 मिलियन टन किया था और जो प्रीवियस बेस्ट था वो हमारा 122.5 मिलियन टन था, तो हमने 132 किया इस बार, और इस बार हम और ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे।
अमेजिंग। जी। फैंटास्टिक। <laughs>
तो उसके पीछे भी कई चीज़ें हैं कि जैसे मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो चुकी है, हमने स्पीड बढ़ाई ट्रेन्स की, तो उसकी वजह से हम ज़्यादा ट्रेन चलाने में, गुड्स ट्रेन चलाने में सक्षम रहे।
जी।
फिर हमने जो हमारे गुड शेड्स होते हैं वो हमने उनको इम्प्रूव किया ताकि लोडिंग और अनलोडिंग आसानी से हो सके और कम समय में हो सके, तो हम उस वैगन को जितना जल्दी फ्री करके दूसरी लोडिंग के लिए मतलब अवेलेबल करा सकें, तो उससे हमने एफिशिएंसी अपनी बढ़ाई।
जी। जी।
इसके अलावा हमने जो कई सीमेंट फैक्ट्रीज़ हैं जैसे या और होती हैं, तो उनकी जो साइडिंग होती है, कनेक्टिविटी हमने प्रोवाइड की कि जिससे वो अपने प्रीमाइसेस में ही लोडिंग अनलोडिंग कर सकें, उनको गुड शेड में ना आना पड़े।
जी। अच्छा।
तो इस तरह से हमने करीब पिछले वर्ष हमने छः गतिशक्ति टर्मिनल कमीशन किए।
अच्छा।
तो इन सब का ये मिला जुला असर है और अब हम आगे भी करेंगे और कर रहे हैं।
<laughs> बिल्कुल।
तो ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है। तो इस तरह से हमने कैपेसिटी बढ़ा करके हमने लोडिंग कैपेसिटी अपनी बढ़ाई और जिसकी वजह से हमने 132 मिलियन टन लोडिंग की।
जी। जी।
पैसेंजर सेगमेंट में अगर आएंगे तो हमने जो टीओडी बोलते हैं, ट्रेन ऑन डिमांड, जब हम, हमको लगता है कि यहाँ से एक पर्टिकुलर डेस्टिनेशन के लिए उस रूट पर हमारे पैसेंजर्स की रिक्वायरमेंट है, डिमांड है, तो हम स्पेशल ट्रेन चलाते हैं।
ओके। जी। जी।
तो वो हमने करीब पिछले वर्ष 6000 ट्रेन्स जो है चलाई हमने, ट्रिप्स, हाँ ट्रिप्स, हाँ सिक्स थाउजेंड ट्रिप्स हमने चलाई पूरे साल में।
6000? अच्छा, ट्रिप्स, ओके। वाओ।
और काफ़ी कोचेज़ हमने ऑगमेंट किए, जैसे किसी पर्टिकुलर ट्रेन में रश ज़्यादा है तो हमने परमानेंटली ऑगमेंट किए हैं, एसी कोचेज़ ऑगमेंट किए हैं, नॉन एसी कोचेज़ ऑगमेंट किए हैं।
अच्छा।
तो इससे हमारी आमदनी बढ़ी। हमने एक तरफ तो जो पैसेंजर्स की डिमांड है, पब्लिक की डिमांड है, उसको पूरा करने की, की तरफ हम बढ़े और दूसरी हमारे अर्निंग्स भी बढ़ी।
बड़ जी। Win win situation.
हाँ।
जी।
और हमारा जो ग्रॉस ओरिजिनेटिंग रेवेन्यू रहा है वो करीब नाइनटीन थाउजेंड करोड़ रहा है, सिर्फ South Central Railway का बता रहा हूँ मैं आपको। हाँ।
Fantastic, that's a whopping number.
इसमें इसमें गुड्स या फ्रेट अर्निंग्स का करीब थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड समथिंग है और पैसेंजर सेगमेंट से हमें फाइव थाउजेंड समथिंग मिला है।
जी। जी।
तो जो हमारा ओरिजिनेटिंग ग्रॉस रेवेन्यू रहा है ये अब तक का बेस्ट एवर है। South Central Railway की हिस्ट्री में ये सबसे अधिक है।
amazing.
इससे पिछला बेस्ट एवर जो हमारा 2018-19 में था और उससे भी ज़्यादा हमने इस बार किया है।
जी। सर, हम चाहेंगे कि इस साल भी आपके लिए हर साल ऐसा ही रहे कि पिछले साल से हमने बेस्ट किया है और ये हमारा आगे चल के का सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू रहे।
हमारी मतलब हमेशा कोशिश यही रहती है और रहेगी कि हम हर साल पिछले साल से भी अच्छा परफॉर्म करें।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। रेवेन्यू के बारे में जब हम बात कर रहे थे तो आपने उस दौरान ये भी बताया कि किस तरह से टीओडी जो ट्रेन ऑन डिमांड के कॉन्सेप्ट को आपने इम्प्लीमेंट किया है, जो अ, जुड़े हुए हैं उस चीज़ से। समर में ख़ास तौर से जब देखा जा रहा है कि कुछ ट्रेन्स की या कुछ रूट्स की स्पेशली एक बहुत ही ज़्यादा डिमांड बढ़ जाती है एंड हर बार प्रोएक्टिवली समर शुरू होने से पहले रेलवेज़ उस नीड को आइडेंटिफाई करके ट्रेन्स की अनाउंसमेंट भी कर देता है। इस ट्रैफिक को या इस नीड को आप किस तरह से एड्रेस कर रहे हैं और इस समर के लिए ख़ास तौर से आपने अ, क्या अरेंजमेंट्स किया है?
समर में क्योंकि स्कूल कॉलेज बंद होते हैं तो लोग ट्रैवल, काफ़ी लोग ट्रैवल करते हैं, तो हर साल ये होता है।
हाँ। <laughs> ज़्यादा करते हैं। जी।
इस वर्ष भी हमने पूरी तैयारी की हुई है और ये अप्रैल मई जून ये तीन महीने में मिला करके हम लगभग पंद्रह सौ ट्रेन ट्रिप्स प्लान की हुई हैं और ये South Central Railway से जो ओरिजिनेट होंगी या टर्मिनेट होंगी।
जी। अमेजिंग। जी।
और इसके अलावा दूसरी रेलवेज़ भी चलाती हैं समर स्पेशल्स जो कि हमारे जोन से पास होंगी, तो वो उसका लाभ भी हमारे जोन के जो यात्री हैं उनको मिलेगा।
जी। जी।
तो यात्रियों की डिमांड को ध्यान में रखते हुए और जैसा कि हर वर्ष का हमारा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से हमने अभी करीब 1500 ट्रेन प्लान की हुई हैं।
फैंटास्टिक। आजकल की जो यूथ है, जो आज की जनरेशन है, काफ़ी डिजिटल फोकस रहा है, स्मार्टफोन्स अब सबके हाथ में है, वाईफाई का कॉन्सेप्ट अब मोबाइल डेटा भी इतना अवेलेबल है, वाईफाई भी। हम आज कनेक्टेड रहना चाहते हैं, दुनिया बहुत छोटी होती जा रही है, स्मार्टफोन में ही हमारा सारा काम हो जाता है। इस चीज़ से रेलवेज़ किस तरह से जुड़ा हुआ है, किस तरह से ट्रेन्स में, प्लेटफॉर्म्स में आप लोगों को ये सुविधा प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके बारे में भी हमें बताइए।
डिजिटल या डिजिटलाइजेशन के लिए हम लोगों ने काफ़ी काम किया है।
जी।
जैसा कि वाईफाई का आपने बात किया तो वाईफाई हमारे सभी स्टेशंस पर वाईफाई उपलब्ध है।
अच्छा।
हॉल्ट स्टेशंस को छोड़ दें जहाँ कि हमारा कोई आदमी भी नहीं रहता कोई, तो बाकी स्टेशंस पर जो है हमारे wifi, high speed wifi available है और लोग उसका फ़ायदा उठा सकते हैं और उठाते भी हैं।
जी। जी। जी।
तो उसके थ्रू वो हमेशा कनेक्टेड रह सकते हैं, जब तक वो स्टेशन में वेट कर रहे हैं ट्रेन का तो वो वाईफाई यूज़ कर सकते हैं।
जी।
दूसरा हमने जो रिज़र्व टिकट का तो आपको मालूम ही हुआ कि आईआरसीटीसी के थ्रू घर पर बैठे-बैठे लोग जो है या मोबाइल से रिज़र्व टिकट बुक कर सकते हैं।
बिल्कुल। बुक कर सकते हैं।
प्रॉब्लम पहले थी अनरिजर्व टिकट के लिए कि लोगों को स्टेशन आना पड़ता था, काउंटर पे आना पड़ता था।
जी।
तो उसके लिए भी UTS mobile app Indian railways ने लॉन्च किया है।
ओके।
काफ़ी टाइम हो गया है उसे लॉन्च किए हुए, लेकिन अवेयरनेस अभी थोड़ी कम है।
जी।
हम भी कोशिश करते हैं कि जितनी अवेयरनेस बढ़ा सकें।
जी।
उस ऐप के थ्रू मोबाइल से अनरिजर्व टिकट भी खरीद सकते हैं। अब उनको काउंटर पे लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, वो घर से स्टेशन आ रहे हैं तो रास्ते में टिकट खरीद सकते हैं और सीधे ट्रेन में जा कर के बोर्ड कर सकते हैं।
अच्छा।
आपको ये जान के खुशी होगी कि South Central Railway में जो परसेंटेज ऑफ टिकट्स जो यूटीएस मोबाइल ऐप के थ्रू परचेज किया जाता है वो हाईएस्ट है इंडियन रेलवेज में। तो मैं इसके लिए यहाँ की जनता को भी धन्यवाद दूंगा कि लोगों में डिजिटल टेक्निक्स के प्रति और स्मार्टफोन के यूसेज के प्रति जितना अट्रैक्शन है वो बाकी जोन के मुकाबले यहाँ के लोगों में बहुत ज़्यादा है और उसका क्रेडिट हमें मिलता है कि South Central Railway की परफॉर्मेंस अच्छी है।
जी।
तो मेरे हिसाब से क्रेडिट यहाँ के लोगों को जाता है इसका।
बट बहुत खुशी की बात है कि काफ़ी पैरामीटर्स में, चाहे वो इलेक्ट्रिफिकेशन हो, रेवेन्यू जनरेशन हो, कवच का इम्प्लीमेंटेशन हो, यूटीएस ऐप का जो यूसेज हो, South Central Railway Indian Railways में काफ़ी उच्च पोजीशन पे है, काफ़ी हाई पोजीशन में है because of traffic, because of आप आप जैसे लीडर्स की वजह से, जिनकी टीम को आपने इतना सशक्त बनाया है कि इतनी चीज़ों को हम यहाँ इम्प्लीमेंट कर रहे हैं as pilot projects. I think South Central Railway भी काफ़ी आगे माना जाता है कि हम यहाँ पे कोई इम्प्लीमेंटेशन भी करें तो South Central Railway, क्योंकि यहाँ का रिस्पॉन्स अच्छा है, यहाँ की लीडरशिप, यहाँ की टीम। मैं आपसे लास्ट प्रश्न ये पूछना चाहती हूँ कि आप अपनी एक्सपीरियंस अपने के माध्यम से, आपकी जो टीम की एक्सपीरियंस रही है, आप जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से भी जुड़े रहे हैं, आप हमारे जो पैसेंजर्स के लिए कोई मैसेज देना चाहते हैं?
South Central Railway का भारतीय रेलवे में बहुत ऊंचा स्थान है और उसका क्रेडिट जाता है यहाँ के लोगों को, यहाँ के वर्क कल्चर को। टीम जो है लीडर को बनाती है, मैं तो ये कहूँगा यहाँ की टीम लीडर को बनाती है, ना कि लीडर टीम बनाता है। तो उसका क्रेडिट जाता है यहाँ के वर्क कल्चर को।
जी।
हम हमेशा कोशिश करते हैं कि हमारे जो यात्री हैं उनको स्टेशन पर जब आएँ तो उनको सुविधाएं मिलें, उनको कोई परेशानी ना हो। जब वो ट्रेन में ट्रैवल करें तो उनको कोई परेशानी ना हो और वो सुकून से अपनी यात्रा करें।
जी।
इसमें हमारी हमेशा कोशिश रहती है और जो आप देखते हैं उसके पीछे बहुत बड़ी मेहनत होती है, बहुत बड़ी टीम काम करती है। इस एम को प्राप्त करने में कि आपकी यात्रा सुखद और आनंदमय हो, उसकी उस एम को पाने के लिए मुझे आपसे सहयोग चाहिए, जनता से मुझे सहयोग चाहिए।
जी।
आपने सुना होगा कि वंदे भारत ट्रेन जब से शुरू हुई है तब से लोगों ने उस पर पत्थर फेंकना शुरू किया है।
जी, जी।
तो ये आपकी प्रॉपर्टी है, आपका गौरव है। आ, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस तरह की घटना ना करें, या आप देखते हैं कि कोई कर रहा है तो आप उसको रोकने की कोशिश करें।
जी।
हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि इस तरह की कोई भी घटना हो तो हम उसको आ, लोगों को पकड़ा भी है, लोगों को फाइन भी हुआ है और लोगों को जेल भी हुई है। यूटीएस मोबाइल ऐप का आप पूरी तरह से यूज़ करें, ये इससे आपको सुविधा होगी।
जी।
आपको पूरी फ्रीडम है कि जब चाहे आप टिकट खरीद सकते हैं, आपको स्टेशन पर आकर के लास्ट मिनट में लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा हमने काफ़ी हमारे काफ़ी स्टेशंस हैं जहाँ की सारे पेमेंट्स डिजिटल फॉर्म में लिए जाते हैं, तो आपको कैश का या उसका भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपके पास में खुले पैसे नहीं हैं या वो है, आप कोड स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं या कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं।
अच्छा।
तो उस सुविधा का आप लाभ उठाएं।
जी।
एक और बात मैं कहना चाहूँगा कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि हमारे स्टेशन बड़े साफ़ सुथरे रहें और ट्रेन साफ़ सुथरी रहें। उसके लिए आपसे भी सहयोग की अपेक्षा है कि आप गंदगी को जो है इधर उधर ना फेंकें। ट्रेन्स में स्टेशंस पर डस्टबिन हैं, उनमें कचरा डालें। प्लास्टिक बॉटल्स हैं वो आप इधर उधर ना फेंकें। हमने कई स्टेशंस पर बॉटल क्रशर्स लगाए हुए हैं, तो आप उनका उपयोग करें या आप अपने साथ इसको घर ले जाएं और जहां पर कि प्लास्टिक वेस्ट डिस्पोजल प्रॉपरली होता है वहां पर करें, इसको स्टेशंस पर ना फेंकें।
अच्छा।
उससे एक तो गंदगी होती है, दूसरा उसका रीयूज़ या मिसयूज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी।
तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम प्लास्टिक बॉटल का प्रॉपर डिस्पोजल करें।
और अंत में मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि आप सभी टिकट लेकर के चलें, उससे आपकी परेशानी कम होगी।
जी। <laughs>
अगर मान लीजिए आप बिना टिकट चलते हैं और पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर फ़ाइन लगता है और बाकी यात्रियों के सामने आपकी ह्यूमिलेशन होता है। तो जैसे कहते हैं ना, टेंशन फ्री अगर ट्रैवल करना है तो आप प्रॉपर टिकट लेकर के चलिए।
बिल्कुल। अ- अरुण कुमार जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज दूरदर्शन के माध्यम से आज आप हमारे साथ जुड़े। South Central Railway जो अपनी पैसेंजर की यात्रा को एंड टू एंड तो खूबसूरत और सेफ बना ही रहा है, बट उसके आसपास जो इकोसिस्टम है, जो एक्सपीरियंशियल जर्नी जिसे बोलते हैं, जो आप क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी काबिल तारीफ़ है। अ, हमें जो इतनी मेहनत आपकी, आप और आपकी टीम कर रही है बैकग्राउंड में, उससे आज आपने हमें जागरूक कराया, हमसे बात करी उसके बारे में, जो शायद हम कभी जान नहीं पाते या हमें पता ही नहीं होता कि उसके पीछे भी कितनी मेहनत होती है, एक एक ट्रेन चलाने की, उसे साफ रखने की, प्लेटफॉर्म्स को क्लीन रखने की। ये जो आपकी सार्थक कोशिश है समर में एक्स्ट्रा ट्रेन चलाने की, प्लानिंग से लेकर एग्जीक्यूशन बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। Hats off to South Central Railway और आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद कि आज दूरदर्शन के माध्यम से आप हमें जुड़े, हमें इतनी सारी नई नई चीज़ें बताई और रेलवेज़ के प्रति हमारी जो रिस्पेक्ट है उसे आप नेक्स्ट लेवल पर ले गए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप दूरदर्शन से जुड़े।
धन्यवाद।
Thank बहुत ही अच्छा लगा ये देखकर कि रेलवेज़ आज हमसे इस तरह से एज एन इमोशन जुड़ी है।
बहुत।
Arun Kumar Jain जी भी इस ट्रेन में ट्रैवल करके पैसेंजर्स के साथ बात करके ग्राउंड लेवल पे पैसेंजर्स के साथ जुड़े हैं। रिसर्च पे भी उनका काफ़ी काफ़ी फोकस रहा है, जिस तरह से वो रेलवेज़ को आज नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने की एक सार्थक कोशिश उनकी निरंतर जारी है। बहुत उनका हम शुक्रिया करना चाहते हैं कि आज वो हमारे साथ जुड़े और रेलवेज़ के बारे में काफ़ी नई नई चीज़ें हमें बताई। तो यहीं पर आज हम दूरदर्शन यादगिरी के इस हिंदी प्रोग्राम Chameli की समाप्ति करते हैं। मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा मिलूंगी आपसे अगले एपिसोड में। Thank you.